हेलो अब्रिवार कैसे हैं आप सब उम्मी रखता हूँ आप सब अच्छे होंगे हमेशा की तरह चलिए इस वीडियो के अंदर हम लेके आया है शेर कैपिटल लॉंग क्वेश्चन इशुड एट स्कुर्टी प्रीमियम के ऊपर एक ही हम बात कहना चाहूंगा कि जब कंपनी ज्यादा प्रैस में शेर को इशु करती है उसे हम क्या कहते है श्कुर्टी प्रीमियम और चाहूंगा कि शेर कैपिटल जो हम इशु कर रहे हैं प्रीमियम पर का मतलब यहां क्लियर करना चाहूंगा बहुत सारे स्टूडेंट को स्कुर्टी प्रीमियम में कन्फूशन रहता है कि जब हम शेर को कैंसल करते हैं तो क्या यह डेबिट होगा एट टाइम और कैंसलेशन यह नहीं होगा चलिए जब हम कोशन आगे बढ़ाएंगे आपको यह पूरा समझाएंगे कि कब ऐसा हो सकता कब ऐसा नहीं हो सकता कोशन रखता हूं आपके सामने खूसूरत अंदाज में आगा चमकता हुआ यह देखिये हैं क्या खूसरसी शाइनिंग है इसकी चलिए कोशन एक बढ़ लेते हैं आपके लिए और आप भी पढ़िए का मेर प्रिम्यम रूपीज टू पेबलाज 3 ओन अप्लिकेशन 5 ओन अलॉट्में इंक्लूदिंग प्रिम्यम रूपीज 2 ओन फर्स्ट और रूपीज 2 ओन फाइनल कॉल इदक बेसी कोशन है थाउजंड शेरोल्डर नॉट पेट फर्स्टें फाइनल कॉल ही शेर फोरफीट पहली एंट्री कौन सी आएगी आरे वही आपकी बैंक अकाउंट डेपकेशन टू-चेर ऐप्लिकेशन चलिए हम पर्टिकुलर अमौंट लिखले हैं फॉर्मेट के अंदर जूम लिख चुके हैं अब हम पहली एंट्री क्या पोस्ट करेंगें बैंक अकाउंट डेप्टे 1,50,000 अब यहाँ पर गौर करने वाली बात है क्योंकि यहाँ पर क्या चुका है प्रीमियम चलिए अलॉट्मेंट की प्राइस देखते हैं 5 रूपी पर शेर हैं उसमें से 2 रूपीज प्रीमियम है तो कैटल के कितने हुए 3 रूपीज तो शेर कैटल आएगा 1523 1,50,000 लास में क्या आएगा स्क्योर्टी प्रीमियम रिजव मैं यहाँ पर यह मान के चल रहा हूँ कि आपको जनल एंट्री के अच्छी खासी एंडरस्रेंडिंग है तो उसी इस टेप्र के अंदर कुछ एंडरस्रेंडिंग की हुई है पर्टिकुलर्ली अट जनल एंट्रेस तो लास्ट में क्या आएगा स्क्योर्टी प्रीमियम रिजव ऑपकोर्स 50 इंट्री नेक्स एंट्री क्या आजेगे आपकी बैंक अकाउंट एंट्री तो शेर अलाट्में क्योंकि यहां कुछ पी गडबर नहीं हुआ आब इसके बाद नेक्स क्या गरेंगे हम 1st कॉल के नियुक्नानाप्ट नाथ कि और उलेगे चलouldी अएंट्री डालते हैं इतना आना चाहिए था अब यहां पर स्टेटमेंग को फिर से पढ़ें फिर्स कॉल पे थाउजन शेर ओडरों ने टूरुपी नहीं दिया इसे हम क्या कहते हैं कॉल जिन एरिया चली डैबिट करते हैं कॉल जिन एरिया एकाउंट डैप्टेट रूपीस 2000 अब जो डिफरेंस वह किसमें आएगा बैंक अकाउंड में तो बैंक अकाउंड डैबिट कितने से होगा 98,000 इसके बाद क्या है शेर फाइन अकॉल सेम वही ट्रांजेक्शन है एंट्री डालते हैं 50,000 इंटो 2 कितना बन गया वान लैक तो शेर फाइन अकॉल टू शेर काप्टल सेम वही बैं 2000 शेर ओल्डर हैं जिन्होंने फाइन अकॉल ने दिया फाइन अकॉल का रेट है तू नमबर इंटू रेट सो कॉल जिन एरियर कितना हो गया 2000 और डिफरेंस किसमें आएगा बैंक अकॉन में 98,000 चलिए अब कंपनी क्या करेगी शेर फूर फीट करते वर्ड आपने सबसे प फाइन अकॉल का मतलब है कंपनी ने पैसे फाइन अकॉल तक मांगे अगर वर्ड फाइन अकॉल आ जाएगा स्टेट्मेंट में तो एक बात याद रखेगा अपने फेस वैल्यू लेनी है शेर कैप्टल के लिए क्या लेने फेस वैल्यू क्यों फाइन आकॉल है बस यही ध वैलो जिस कोश्चन में कितनी है 10 रूपी तो हम शेयर कैप्टल को डेबिट किस से करेंगे 1000 इंटू 10 दूसरी बात security premium reserve का इस question से कोई लेना देना नहीं है लहाजा security premium reserve का at the time of cancellation कोई रोल ही नहीं है ना ही आपने कुछ करना है conclude कर देता हूँ जब आप यहाँ पर security premium reserve को देखेंगे तो आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि क्या premium का default हुआ चली इस question में देखते हैं share order ने default किया first and final call वहाँ पर company ने premium नहीं मांगा है यानि premium का default नहीं तो premium का cancellation भी नहीं होगा बस यही इसका एक theme है चली इसके बाद हम किसे credit करेंगे calls in area को किसे करेंगे credit calls in area तो first call पर two रुपी final call पर two रुपी हमें नहीं मिले कुल मिला के कितना नहीं मिला four रुपी तो calls in area होगा thousand into four four thousand next के आएगा इसके बाद share four feature अब यहां गौर करने वाली बात है अगर स्क्रीन पर आप गौर से देख रहे हो 10 रुपी पर share company ने call किया four रुपी का default है तो यह receive per share कितना हुआ six रुपी कितना हुआ six अब कहीं है अरे उस में से अगर आप इस तरह से सोचेंगे five rupees में से two रुपी किसका है प्रीमियम का तो capital का rate कितना हुआ three नहीं चौर फिर से समझाता हूँ दो तरीके इस entry को डालने के पहला 10 और four का difference ले लीजिए तो per share received amount is six रुपी into thousand share तो value आजेगी six thousand कई लोगों को confusion होयाता है कि application पर हमने मांगे three rupees और lot print पर मांगे five तो बनगे eight ना यह गलत है सरासर गलत है आउट वेट रुपी two रुपी तो security premium के हैं तो share capital के लिए तब भी receipt money कितनी थी six रुपी तब भी थी अब भी है तरीका आप कोई भी इस्तमाल करें आना तो six ही है चलिए इसे fix करते हैं entry में like this share for feature thousand into six वाय यार यह तो point भी मन जाती है को आपसे बाते करते मुझे point भी आनी चुरू होगी चलिए next entry कौन सी आएगी ratio की तो ratio की entry होती है bank account deputy to share capital language एक बब फिर से पढ़ते है कि company ने 600 share ratio की 8 रुपी पर share fully paid up यह जो fully paid up है यह share capital को represent करता है fully paid up का मतलब आपने face value लेने face value इस question में कितनी है 10 रुपी तो value क्या बना 600 इंटू 10, 6,000 second price obviously bank की होगी 8 रुपी पर share है 600 इंटू 8 कितना हुआ 4800 और आखिर में gap किस साइड आ गया debit side जो debit side gap आएगा वो forfeiture कहलाएगा और 10 और 8 का difference 2 रुपी सामने आएगा तो entry बन गी 1200 600 इंटू 2 और अब last entry हम कौन सी डालेंगे share for future to capture जाओ अगें number 8 का खेला we don't require any formula no not requirement कोई formula की जूरत नहीं कोई equation की जरूरत नहीं कमाल की असान टेकनिक है अब आप entry में गौर करिये जब आपने share forfeit credit किया था तो 6 रुपी चार्ज किया वहाँ और जब debit किया तो आपने वहां किया 2 र आंतर ले लिजिए 4 रुपी ये rate हुआ share for future का अब capture जब के entry में rate हमें मिल गया 4 फिर से सुन ले जो लास्ट एंट्री हम डाल रहे है share for future to capture जब कितने share ratio है 600 और share for future का rate आपने लेने 4 रुपी कैसे देखिए 6 रुपी आपने credit कि at the time of 4 फीचर और 2 रुपी debit कि at the time of रिशू 6 or 2 का difference कितना हुआ 4 तो entry का बन गई share for future account डेप्टेट 600 और 2,400 तो chapters of 2,400 उम्मी रखता हूँ ये वीडियो आपको बेद पसंद आया होगा इसी तरह से मैं आपसे मुलाकात करता रूँगा यूही बात करता रूँगा मेरा ये परियास है कि आप सभी को exams के अंदर बहुत म का मन करें आप देश सकते हैं कई पर क्या होता है टीचर से बात करने में बार बार एकी चीज़ पूछने में थोड़ी परशानी होती है इसी परशानी को असान करने के लिए आपके सामने ये परियास हर बार करता रूँगा जो भी आपको लगते है कंपे जरूर आते हैं को पर्टिगुलर टॉपिक पर चाहते हैं तो वो हमें बताते रहेगा यूई हम आते रहेंगे आपसे बात करते रहेंगे दन्यवाद कि